कृषि लेख। विकसित होती जीनांतरित फ़सलें developing genetically modified crops doctor R S Sengar. अन्य विकसित देशों की तरह हमारे देश ने भी जीनांतरित फ़सलों के विकास में जैव प्रौद्योगिकी की एक रणनीति को वैज्ञानिक निवेश के रूप में पहचान की है, जो कि खाद्यान्न सुरक्षा, पोषाहार सुरक्षा और ज़्यादा टिकाऊ कृषि में योगदान का वादा करती है। तदनुसार भारत सरकार ने विज्ञान व प्रौद्योगिकी मंत्रालय में जैव प्रौद्योगिकी विभाग डीबीटी के माध्यम से वर्ष 1990 में पादप में आणविक जीव विज्ञान के छह केंद्रों की स्थापना की, ताकि देश में पादप जैव प्रौद्योगिकी अनुसंधान को मजबूती मिल सके। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद नई दिल्ली के विभिन्न अनुसंधान संस्थानों में कृषि पर मुख्य रूप से अनुसंधान किया जाता है। परिषद के विभिन्न अनुसंधान केंद्रों में अब जीनांतरित फ़सलों के विकास पर विशेष ज़ोर दिया जा रहा है। जैव प्रौद्योगिकी की नई नई तकनीकों का प्रयोग फ़सलों में कीट व्याधियों के प्रति प्रतिरोधक क्षमता, वातावरणीय प्रतिकूल स्थितियों के प्रति सहिष्णुता व पुष्टिकर तत्वों से युक्त फ़सलों के विकास में किया जा रहा है। इसी के तहत राष्ट्रीय पादप जैव प्रौद्योगिकी अनुसंधान केंद्र की स्थापना सन उन्नीस में पूसा कैंपस, नई दिल्ली में की गई। इस केंद्र की स्थापना मुख्य रूप से आधुनिक आणविक जीव विज्ञान एवं जैव प्रौद्योगिकी में शोध शिक्षण और प्रशिक्षण के लिए की गई। इस केंद्र ने उत्कृष्ट शोध सुविधाओं की स्थापना कर ली है तथा जैव प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में उच्च स्तर की वैज्ञानिक दक्षता प्राप्त कर ली है। केंद्र राष्ट्रीय प्राथमिकताओं के अनुसार कृषि उत्पादकता व टिकाऊपन को बढ़ाने के लिए अनाजों, दलहनों, तैलीय व सब्ज़ी वाली फ़सलों को जीनांतरित फ़सलों में बदलने में मुख्य भूमिका निभा रहा है, जिससे भविष्य में जीनांतरित फ़सलों द्वारा उत्पादकता को बढ़ाने के साथ साथ किसानों द्वारा कीट रसायनों पर व्यय होने वाले करोड़ों रुपयों के नुकसान को व पर्यावरण को प्रदूषित होने से बचाया जा सके। ऊतक संवर्धन से हुई सरसों सुनहरी। खाद्य तैलीय फ़सलों में सरसों का विशेष स्थान है। सरसों की उत्पादकता दर को बढ़ाने के लिए इस केंद्र ने ऊतक संवर्धन प्रौद्योगिकी का प्रयोग कर उच्च उपज देने वाली नई किस्म पूसा जय किसान को सन उन्नीस सौ चौरानवे में ही विकसित कर लिया था। ये देश में जैव प्रौद्योगिकी द्वारा विकसित पहली किस्म है, जिसकी उत्पादकता दर दूसरी लोकल किस्मों से 20 से 25 प्रतिशत अधिक है तथा ये माहू प्रतिरोधी किस्म है, जो गुजरात, राजस्थान व महाराष्ट्र के लिए जारी की गई है। एक और किस्म पूसा गोल्ड पीली सरसों को उन्नीस सौ सत्तानवे में इसी प्रौद्योगिकी द्वारा विकसित किया गया तथा इसे पश्चिम बंगाल, बिहार, ओडिशा तथा पूर्वी उत्तर प्रदेश के लिए जारी किया गया। इसके साथ साथ केंद्र ने सरसों में कई नरबंद क्रम वंश का विकास किया है। इनका प्रयोग सरसों में उत्पादकता बढ़ाने के लिए विभिन्न संकरों यानी हाइब्रिड्स के विकास में सहायक होगा।
तलाश नए जीन्स की। प्राकृतिक आपदाओं से टकराती जीन्स फ़सलों को सूखा, अत्यधिक मृदा नमी, मृदा में उच्च लवणता जैसी प्रतिकूल स्थितियों का सामना करना पड़ता है। इन प्रतिकूल स्थितियों से फ़सलों को बचाने के लिए हमारे केंद्र ने महत्वपूर्ण जीनों की पहचान कर उन्हें विभिन्न स्रोतों से पृथक कर लिया है तथा इन जीनों को जीन बैंक में जमा कर दिया गया है, जिससे इनका प्रयोग प्रतिकूल स्थितियों में सहिष्णु जीनांतरित फ़सलों के विकास में किया जा सके। केंद्र द्वारा पृथक किए गए जीनों को खासतौर से सूखे के प्रति सहिष्णु फ़सलों के विकास में प्रयोग किया जा रहा है। यद्यपि सूखे के प्रति सहिष्णुता एक जटिल विशेषक है, फिर भी इसे विकसित करने के लिए विभिन्न शरीर क्रिया विज्ञानी और जैव रासायनिक क्रियाविधियों को समन्वित रूप से इस तरह लगाया जाता है, जिसके द्वारा पौधे सूखे को सहन करने में सक्षम हो जाते हैं। ये विकसित हुई जीनांतरित फ़सलें। जीनांतरित कपास। भारत में पहली बार सन 2002 में बीटी कपास के रूप में एकमात्र जीनांतरित फ़सल को 45,000 हेक्टेयर में उगाया गया था। ये क्षेत्र अब बढ़कर सन 2006 में 3.8 मिलियन हेक्टेयर हो गया है। इस प्रकार से जीनांतरित फ़सलों का हमारे देश में बढ़ता क्षेत्रफल किसानों में जैव प्रौद्योगिकी को अपनाने के प्रति विश्वास प्रदर्शित करता है। हमारे केंद्र ने भी जीनांतरित कपास का विकास कर लिया है। इसके तहत स्थायी किस्म बीकानेरी नरमा में बीटी जीन स्थानांतरित कराया गया है। इसके T1 T2 स्तर पर परीक्षण सफल पाए गए हैं तथा इसे सुंडी यानी फल छेदक के प्रति सहिष्णु पाया गया है। वर्तमान में बीकानेरी नरमा में बायोसेफ्टी परीक्षण चल रहे हैं तथा बीटी कपास के बड़े पैमाने पर बहुक्षेत्रीय परीक्षण university of agriculture science, Dharwad, Karnataka के साथ देश के विभिन्न स्थानों पर इस वर्ष तक किए जाएँगे। जीनांतरित सरसों। फ़सल उत्पादकता पर सूखे व लवणता के प्रतिकूल प्रभाव से निपटने के लिए केंद्र ने जीनांतरित सरसों विकसित कर ली है। इसका विकास कंस्ट्रक्टिव सीएवी 35 एस प्रमोटर के नियंत्रणाधीन ऑस्मोटिन जीन की अभिव्यक्ति से किया गया है। जीनांतरित पौधों का आणविक व शरीर क्रिया विज्ञानी स्तर पर विश्लेषण किया जा चुका है। ये सरसों टी थ्री स्तर पर फाइटोट्रॉन में उगाई जा रही है। जीनांतरित बैंगन। बैंगन भारत व दक्षिण पूर्वी एशिया में सबसे अधिक उगाई जाने वाली खाद्य सब्ज़ी है। ये फ़सल फल व बैंगन प्ररोह जैसे नाशक जीवों के प्रति बहुत संवेदनशील है तथा इसकी रासायनिक रोकथाम काफ़ी खर्चीली है और असरदार भी नहीं है। हमारे केंद्र ने बीटी के एक डेल्टा एंडोटॉक्सिन क्राई एक एफ़ ए वन जीन का निर्माण किया तथा इसे एक शक्तिशाली प्रमोटर सी ए एम वी पैंतीस एस के नियंत्रण में बैंगन की किस्म पूसा पर्पल लॉन्ग में डालकर जीनांतरित बैंगन का विकास कर लिया है।
ये जीनांतरित बैंगन प्ररोह व फल छेटक के प्रति सहिष्णु पाया गया है। केंद्र द्वारा विकसित इस जीनांतरित बैंगन में फल क्षति चार से सात प्रतिशत थी, जबकि सामान्य बैंगन की 35 से 43 प्रतिशत थी। अभी इस बैंगन की क्षेत्रीय जाँच देश के कई स्थानों पर चलाई जा रही है। इस सामग्री को सरकारी व निजी भागीदारी के तहत बीजो शीतल नाम निजी कंपनी को लाइसेंस पर दिया गया है। जीनांतरित टमाटर। केंद्र में ऑस्मोटिन व एंटीसेंस एसीसी सिंथेज जीनों का पूसा रूबी व पूसा उपहार किस्मों में स्थानांतरित करने का कार्य चल रहा है। इन जीनांतरित टमाटरों को फाइटोट्रॉन में T1 व T2 स्थिति में उगाया जा रहा है। ये जीनांतरित टमाटर उच्च लवणता व देर से पकने के लिए सहिष्णु पाए गए हैं। पृष्ठ 107 इससे पत्तियों में प्रकाश संश्लेषण उन्नत दर पर होता है। पौधों की बढ़वार अधिक होती है और फल भी बड़े बड़े व अधिक भार वाले होते हैं। आशा है कि केंद्र द्वारा विकसित ये जीनांतरित पूसा, रूबी व पूसा उपहार टमाटर देश के लवण प्रभावित क्षेत्रों में उच्च कोटि की उपज देंगे व कटाई उपरांत उन्हें होने वाले नुकसान को कम करेंगे तथा प्रसंस्करण कार्यों के लिए उपयुक्त हो सकेंगे। आणविक मार्कर व प्रजनन द्वारा चावल की नई किस्म का विकास। पादप प्रजनकों द्वारा कठिन गुणों की वंशानुगतता के लिए चयन प्रक्रिया में तेज़ी लाने में मार्कर सहाय चयन व आणविक प्रजनन की महत्वपूर्ण भूमिका है। केंद्र में हाल ही में आणविक मार्करों का उपयोग करते हुए जीवाणु अंगमारी के प्रति सहिष्णु उन्नत पूसा बासमती एक नामक नई किस्म का धान विकास किया है। इस किस्म का विकास जीवाणु अंगमारी को वहन करने वाले दो जीनों एक्स ए तेरह तथा एक्स ए इक्कीस को स्थानांतरित करके मार्कर की सहायता से किया गया है। कई शस्य विज्ञानी परीक्षणों के बाद इस वंशक्रम किस्म को केंद्रीय किस्म निर्मुक्ति समिति ने पंजाब, दिल्ली, उत्तराखंड तथा जम्मू कश्मीर राज्यों में व्यावसायिक खेती के लिए सन 2007 में अधिसूचित किया है। ये मार्कर सहाय चयन एम ए एस के माध्यम से देश में विकसित पहली किस्म है। इसके साथ ही केंद्र ने डीएनए को वर्गीकृत करने के लिए R A R F L P R A P D S T M S I S S और ए एफ़ एल पी जैसी विधियों का उपयोग कर धान की 120, गेहूँ की 140 और सरसों की 42 प्रजातियों के डीएनए फिंगरप्रिंट तैयार कर लिए हैं। इनका प्रयोग विभिन्न किस्मों के वांछित लक्षणों की पहचान में किया जा सकता है। ये राष्ट्रीय स्तर पर किस्मों की पहचान व संरक्षण के लिए उपयोगी होने जा रहा है।
भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद, नई दिल्ली के विभिन्न अनुसंधान संस्थानों में कृषि पर मुख्य रूप से अनुसंधान किया जाता है। परिषद के विभिन्न अनुसंधान केंद्रों में अब जीवांतरित फ़सलों के विकास पर विशेष ज़ोर दिया जा रहा है। जैव प्रौद्योगिकियों का प्रयोग फ़सलों में कीट व्याधियों के प्रतिकूल स्थितियों के प्रति सहिष्णुता व पुष्टिकर तत्वों से युक्त फ़सलों के विकास में किया जा रहा है। इसी के तहत राष्ट्रीय पादप जैव प्रौद्योगिकी अनुसंधान केंद्र की स्थापना सन उन्नीस में पूसा कैंपस, नई दिल्ली में की गई। जीनांतरित सूक्ष्म जीवाणुओं का विकास। केंद्र में अति सूक्ष्म जीनांतरित जीवाणुओं के विकास पर भी वैज्ञानिक का एक समूह कार्य कर रहा है। अति सूक्ष्म जीवाणुओं को सिंथेसिस मिश्रण के रूप में जाना जाता है, जिनके द्वारा सभी कृषि पारिस्थितिकी प्रणाली में पादप रोग जनकों को प्राकृतिक रूप से नियंत्रित किया जाता है। आनुवांशिक अभियांत्रिकी के व्यापक प्रयोग से अब ये संभव है कि फफूंद की प्रतिरोधी संपदा वाले जीनों को पृथक कर लक्षित रोग जनकों के विरुद्ध ऐसे जीनों को द्विगुणित कर बेहतर इस्तेमाल किया जा सके। देश के विभिन्न भागों से मिट्टी लेकर सीरियल डायलूसन तकनीक द्वारा अति सूक्ष्म जीवाणुओं को अलग करके उन पर अनुसंधान कार्य चल रहा है। इसके साथ ही नाइट्रोजन स्थिरीकरण के सक्षम उत्प्रेरक प्रभेदों तथा मेसोराइजोबियम साइसर के उन्नत नोड्यूल प्रभेदों को पृथक कर उनके गुणधर्मों का आणविक स्तर पर विश्लेषण कर संबंधित विपथन की पहचान कर ली गई है। भारतीय धान जीनोम अनुक्रमण पहल, अंतर्राष्ट्रीय चावल जीनोम अनुक्रमण परियोजना जापान के नेतृत्व में उन्नीस सौ अट्ठानवे में प्रारंभ की गई थी। लगभग 1000 करोड़ रुपए लागत वाली इस परियोजना में जापान, अमेरिका, ताइवान, चीन, फ्रांस, भारत, दक्षिण कोरिया, थाईलैंड, ब्राज़ील तथा ब्रिटेन के 250 वैज्ञानिकों ने भाग लिया और जापोनिका समूह के धान की एक प्रजाति निपोन बरे के जीनोम का अनुक्रमण किया। भारत में धान जीनोम अनुक्रमण के कार्य को राष्ट्रीय पादप जैव प्रौद्योगिकी केंद्र, नई दिल्ली तथा दिल्ली विश्वविद्यालय के दक्षिण परिसर के वैज्ञानिकों ने मिलकर किया। गुणसूत्र संख्या 11 में रोग प्रतिरोधक क्षमता पैदा करने वाले अनेक जीन विद्यमान पाए गए तथा कुल मिलाकर दोनों केंद्रों ने 150 लाख बेस पेयर का अनुक्रमण कार्य किया। इन बेस पेयरों से निर्मित धान के लगभग छप्पन हज़ार जीनों की पहचान कर ली गई है। भारत ने इस परियोजना में अपने लक्ष्य को निर्धारित समय की सीमा से पूर्व पूरा कर लिया था। धान के जीनोम की संपूर्ण जानकारी उपलब्ध होने के साथ ही महत्वपूर्ण कार्य करने वाले जीनों के खोज की प्रतिस्पर्धा विश्व स्तर पर प्रारंभ हो चुकी है। हाल ही में केंद्र के वैज्ञानिकों ने वंशानुधान नामक सरलता से प्रयुक्त होने वाला एक आंकड़ा संग्रह विकसित किया है, जिसमें धान के छप्पन जीनों व वंशाणुओं की पूरी जानकारी दी हुई है। ऊतक संवर्धन प्रौद्योगिकी का प्रयोग कर उच्च उपज देने वाली नई धान की किस्म पूसा जय किसान को सन उन्नीस सौ चौरानवे में ही विकसित कर लिया था। ये देश में जैव प्रौद्योगिकी द्वारा विकसित पहली किस्म है, जिसकी उत्पादकता दर दूसरी लोकल किस्मों से 20 से 25 प्रतिशत अधिक है तथा ये माहू प्रतिरोधी किस्म है, जो गुजरात, राजस्थान व महाराष्ट्र के लिए जारी की गई है। जैव प्रौद्योगिकी में मानव संसाधन का विकास। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान के स्नातकोत्तर विद्यालय के तत्वावधान में ये केंद्र अपनी स्थापना के समय से ही एमएससी व पीएचडी के विद्यार्थियों को पोस्ट ग्रेजुएट शिक्षा व प्रशिक्षण दे रहा है। इसके अतिरिक्त पौध आनुवांशिक, अभियांत्रिकी व आणविक प्रजनन के क्षेत्र में मानव संसाधन विकास पर एनएटीपी द्वारा प्रायोजित परियोजना के दौरान भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद और राज्य कृषि विश्वविद्यालय के लगभग 300 से अधिक वैज्ञानिकों को प्रशिक्षण दिया जा रहा है। खेती में जान फूंक रही है जैव प्रौद्योगिकी। मोदीपुरम, मेरठ के विश्वविद्यालय में किसान मेला में कृषि महाविद्यालय के स्टॉल पर जैव प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा प्रदर्शन की गई किसान उपयोगी तकनीक की जानकारी प्रदेश के विभिन्न भागों से आए किसानों ने ली। विश्वविद्यालय के वैज्ञानिक डॉक्टर आर एस सेंगर ने बताया कि बायोटेक्नोलॉजी की तकनीक के कारण कई क्षेत्रों में क्रांतिकारी परिवर्तन आए हैं। इस प्रौद्योगिकी के महत्व को देखते हुए कृषि में इसका उपयोग काफी हो रहा है। कृषि क्षेत्र में जैव प्रौद्योगिकी के द्वारा किसी भी फसल के पौधों के गुणों को अब और अधिक उपयोगी बनाया जा सकता है। इस तकनीक की सहायता से ही पौधों की प्रकाश संश्लेषण और श्वसन की क्षमता में वृद्धि कर अधिक उपज प्राप्त की जा सकती है। बायोटेक्नोलॉजी के मदद से दलहनी पौधा, फ्रेंचवीन व तिलहनी पौधे सूरजमुखी के जीन्स को मिलाकर नया पौधा सरबीन तैयार किया गया है। इसी प्रकार पोमैटो का विकास हुआ। खाद्य पदार्थों के उत्पादन से लेकर उनके भंडारण तक तथा जूट, तिलहन, दलहन, गुड़ तथा चमड़ा, लाख, रेशम के कीड़े, वन औषधियों व जड़ी बूटियों के रखरखाव एवं किस्मों के सुधार व संरक्षण के लिए बायोटेक्नोलॉजी का महत्व सर्वोपरि है। पृष्ठ 108 देश में अभी भी फील्ड ट्रायल की मंजूरी नहीं दी है। जिन फसलों के ट्रायल की मंजूरी दी गई है, उनमें गेहूँ, धान, मक्का और ज्वार के साथ कई फसलों की gm किस्में शामिल हैं। एक तबके का मानना है कि भारत की खाद्य सुरक्षा को बरकरार रखने के लिए इन फसलों को बढ़ावा देना जरूरी है। वहीं एक बड़ा वर्ग ऐसा भी है जो इन फसलों को स्वास्थ्य और पर्यावरण के लिए खतरनाक मानता है। हाल ही में कृषि मंत्रालय ने gm फसलों के फील्ड ट्रायल की मंजूरी सुप्रीम कोर्ट से मांगी है।
क्या है GM फ़सलें? gm फ़सल यानी जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स इन्हें जेनेटिक इंजीनियरिंग की मदद से लैब में उनके जीन्स में बदलाव करके तैयार किया जाता है। इन्हें बायोटेक अथवा बीटी फ़सलों के नाम से भी जाना जाता है। इनके विकास का उद्देश्य किसी फ़सल को ज़्यादा उत्पादन वाला बनाना होता है। साथ ही फ़सलों को बीमारियों, कीट पतंगों, सूखे, पाले और खारे पानी आदि से बचने की क्षमता से भी लैस करना होता।